Hello friends, मैं हूं अंजलि और स्वागत है आप सबका हमारे चैनल में। फ्रेंड्स, आज मूली के पत्ते और गेहूं के आटे की रेसिपी मैं शेयर करने जा रही हूं। तो ऐसी रेसिपी आपने कभी पहले नहीं बनाई होगी, ना ही देखी होगी, तो आप लोग भी इस रेसिपी को ट्राई करिएगा। बहुत मज़ेदार, बहुत ही हेल्दी हाइजीनिक रेसिपी है, तो बच्चों के लिए भी बहुत अच्छी रेसिपी है। तो यहाँ पे हम कुछ मूली लाए हुए थे, जिसको हमने पहले दो चार मूली तोड़ लिया था, बाकी पत्तियाँ हमने रखी हुई थी, तो इसे अभी तोड़ के पत्ती। फ्रेंड्स, यहाँ पे एक कप गेहूं का आटा ले रही हूँ, जो कि बहुत ही हेल्दी होता है। और यहाँ पे मैंने बेसन का घोल बना के रखा है। मैं किसी और चीज़ के लिए बनाई थी, लेकिन मुझे इस नाश्ते में बेसन की ज़रूरत है, तो मैं इस घोल को ऐड कर दे रही हूँ। ड्राई बेसन नहीं है आपके पास, अगर बेसन नहीं है तो आप इसकी जगह चावल का आटा भी ले सकते हैं। तो मैं घोल को इसके अंदर डाल देती हूँ और इसमें कटी हुई हरी मिर्च ऐड कर देती हूँ। साथ ही साथ में ऐड कर देती हूँ यहाँ पे कटा हुआ एक बारीक प्याज। ऑमलेट कट में हमने प्याज को कट करके रखा है, तो ये देखिए यहाँ पे। और यहाँ पे मैंने दो बारीक कद्दूकस किया हुआ मूली लिया है, क्योंकि मैं इस रेसिपी को मूली के पत्ते के साथ बना रही हूँ, तो मूली भी डालना बहुत ज़रूरी है, जिससे कि नाश्ता बहुत ही हेल्दी एंड टेस्टी बनेगा। मूली ऐड कर दिया है। अब इसमें एक टमाटर ऐड करूँगी काट के बारीक, छोटे छोटे पीसेस में इसे काट लेना है। तो यहाँ पे देखिए टमाटर कट गया, ऊपर से बहुत सारा कटा हुआ मूली का पत्ता, एकदम हरा भरा इस नाश्ते को बना रही हूँ और आप लोग भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। थोड़ा सा हरा धनिया ऐड कर देती हूँ, अगर नहीं भी डालेंगे तो भी चलेगा, लेकिन अभी तो धनिया भी बहुत ही सस्ता है। थोड़ा सा जीरा ऐड कर देती हूँ, हल्दी पाउडर, और यहाँ पे मैं ले रही हूँ थोड़ा सा मिक्स मसाला, एक चम्मच मैंने डाल लिया यहाँ पे धनिया पाउडर, और थोड़ा सा यहाँ पे हमने मैगी मसाला ले लिया एक चम्मच के करीब। तो अब लास्ट में ऐड कर रही हूँ मैं यहाँ पे नमक, टेस्ट अकॉर्डिंग नमक ले लीजिएगा, कम ही नमक रखिएगा, नाश्ते में नमक थोड़ा कम ही रखना चाहिए। अब इसमें पानी ऐड कर देंगे, आधा गिलास के करीब अभी हमने पानी ऐड किया है। अब इसे मिक्स करना है अच्छे से, बहुत ही अच्छे से इसे मिक्स करिएगा, क्योंकि नीचे गेहूं का आटा है तो गुलठे ना पड़े। तो थोड़ा पानी और डाल दीजिएगा, फिर मिक्स करिएगा। आप चाहें तो इस बैटर को पतला भी बना सकते हैं या ठीक भी रख सकते हैं, वो आपकी चॉइस है। अगर गाढ़ा बनाएंगे तो आप इसे कई तरह की रेसिपी बना सकते हैं। अगर एकदम पतला कर देंगे तो आप इसे चीला बनाएंगे या फिर डोसा बना सकते हैं, यही बन सकता है। देखिए मैं कितना थिकनेस रखी हूँ इसके अंदर, ये काफ़ी थिक है। मैं ऐसे ही नाश्ते को बनाऊंगी, हेल्दी और टेस्टी नाश्ता। तो चलिए चलते हैं गैस के पास और बनाते हैं मज़ेदार से नाश्ते को।
गैस पे पहले से तवा रखा है, तवा गरम हो चुका है, हीट हो गया है अच्छे से। थोड़ा सा तवे को ऑयल से ग्रीस कर लेती हूँ मैं। ज़ीरो ऑयल रेसिपी है ये, बहुत ही कम ऑयल में हमने इसे बनाया है। सुबह सुबह तो वैसे भी ऑयल की रेसिपी नहीं यूज़ करनी चाहिए क्योंकि बॉडी एकदम से खाली रहती है और ऑयल बहुत जल्दी एब्जॉर्ब कर लेती है, वो बीमारियों का घर बनना स्टार्ट हो जाता है। तो यहाँ पे एक चम्मच ऑयल से यानी आधा चम्मच ऑयल के इस नाश्ते को ट्राई करिएगा। तो देखिए यहाँ पे अच्छे से सिक रहा है। अगर आपको ऐसा लग रहा है नहीं सिक पा रहा है तो आप इसे कवर कर दीजिएगा। अगर आप कवर कर देंगे तो जल्दी सिकेगा क्योंकि इसमें सारी सब्जियाँ कच्ची हैं, प्याज, टमाटर, पालक, सॉरी पालक है, मूली का पत्ता, मूली। आप इसमें आलू भी कद्दूकस करके डाल सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बनाना है तो, तो मैं यहाँ कवर कर दी हूँ, पाँच मिनट वेट करती हूँ। ऊपर का जो सतह है अच्छे से ड्राई हो जाएगा, तब समझ जाइएगा कि हमारा नाश्ता कच्चा नहीं है। तो अभी करना क्या है, इसे इस तरीके से पलट लेना है। थोड़ा सा ऊपर वाले भाग को थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस कर देंगे ताकि हम पलटे तो ये चिपके ना तवे पे, इसलिए मैं थोड़े से हल्के हल्के से ऑयल लगा देती हूँ इसके ऊपर। अब इसे फटाफट से पलट लेते हैं। तो है ना एकदम प्यारा सा कलर आया है ना इसका, एकदम मज़ेदार सा कलर आया है और नाश्ता देखने में कितना ही बढ़िया लग रहा है। तो सोचिए खाने में कितना मज़ेदार लग रहा होगा। तो आप लोग अगर बनाएंगे तभी इसे टेस्ट कर पाएंगे, वरना देख देख के मन को ललचाने से कोई फ़ायदा नहीं है। तो आप लोग भी बनाइए और ट्राई करिए इस नाश्ते को, और घर आए मेहमानों को खिलाइए, खुद भी खाइए, घर के बच्चों को भी खिलाइए। तो ये देखिए कितना बढ़िया से ये फ्राई हो चुका है, सॉरी यानी कि शैलो फ्राई हो चुका है। अब एक प्लेट में इसे निकाल लेते हैं फटाफट से, और यहाँ पे दूसरे नाश्ते को भी हम बना लेते हैं। दूसरे क्या, दूसरे, तीसरे, चौथे जितने नाश्ते बन सकते हैं उतने को हम बना लेते हैं। लेकिन मैं आपको तीन से चार नाश्ता बना चुकी हूँ, मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ये नाश्ता। तो आपको कैसा लगा? मुझे तो बहुत ही बढ़िया लगा, बहुत बहुत ही बढ़िया लगा। आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी कैसी लगी। हेल्दी एंड टेस्टी यानी हाइजीनिक रेसिपी है। तो ये थी मेरी आज की रेसिपी, मूली और मूली के पत्ते और गेहूं के आटे से बनी हुई टेस्टी रेसिपी, healthy recipe. तो उम्मीद करती हूँ कि आपको भी पसंद आया होगा। तो जितना हो सके प्लीज़ हमारे वीडियो को शेयर करिए कि लोग भी मूली के पत्ते को वेस्ट ना करें। गांव वगैरह में लोग फेंक देते हैं, एनिमल वगैरह को खिला देते हैं। तो मिलती हूँ न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.